जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के दो दिन 14 मार्च और 15 मार्च के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा, क्या योग होगा और उसका प्रभाव आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होने वाला है। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, योग होगा और क्या नक्षत्र होगा। तो 14 मार्च की बात करते हैं। 14 मार्च कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, सुबह चार बजकर पच्चीस मिनट तक, उसके बाद सप्तमी तिथि लग जाएगी। विशाखा नक्षत्र रहेगा और हर्षण नाम का योग बन रहा है। ये शनिवार का दिन है। सूर्य कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश करेंगे पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में, यानी एक बड़ा परिवर्तन होगा। सूर्य का राशि परिवर्तन आज के दिन होना है 14 मार्च। और चंद्रमा भी तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे सुबह छह बजकर इकतालीस मिनट पर। पंद्रह मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह तक रहेगी, उसके बाद अष्टमी लग जाएगी। अनुराधा नक्षत्र रहेगा और वज्र नाम का योग बन रहा है। इसके बाद शाम को सिद्ध नाम का योग होगा, यानी सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि में है और सूर्य भी राशि परिवर्तन करके मीन राशि में आ चुके हैं। तो देखिए, एक तो सूर्य का जो परिवर्तन है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है इन दिनों में, क्योंकि सूर्य जब भी गुरु की राशि धनु या मीन राशि में गोचर करता है तो मलमास का प्रारंभ होता है। और अभी 14 मार्च से मलमास शुरू हो चुका है, जो कि सभी शुभ कार्यों की पर रोक लगा देता है, क्योंकि सभी शुभ कार्यों में गुरु की शुद्धता होना बहुत आवश्यक होता है और विवाह के लिए भी वर को सूर्य का बल और वधु को बृहस्पति का बल माना जाता है। इसीलिए इन दिनों में विवाह का मुहूर्त तो निकलता है, लेकिन सूर्य तेजवान ग्रह है, इसलिए ये अच्छा नहीं माना जाता और शुभ कार्य बंद कर दिए जाते हैं। तो मलमास शुरू हो चुका है, सूर्य का राशि परिवर्तन हो चुका है और 13 अप्रैल तक मलमास रहेगा। लेकिन इस मलमास का एक सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो ये है कि इस एक महीने की अवधि में सूर्य की आराधना करना बहुत शुभ माना जाता है। तो आप भी इस एक महीने में सूर्य की आराधना ज़रूर करें। और कैसे करेंगे ये हम आपको वीडियो का अंत में बताएंगे। पहले हम जान लेते हैं कि ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो देखिए, चंद्र राशि पर ये आधारित है और चंद्रमा की स्थिति की अगर हम बात करें तो चंद्रमा वृश्चिक राशि में होंगे, यानी आपके दसवें भाव में होंगे, जो कि कर्म का भाव होता है। चंद्रमा का ये गोचर आपके लिए अच्छे फल दिलाएगा। कार्यक्षेत्र में आपको अच्छा फल देखने को मिलेगा, क्योंकि कर्म भाव के चंद्रमा है तो कार्यक्षेत्र पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, तो अच्छे योग बन रहे हैं। इस समय आपकी बातें स्पष्ट होंगी और आप अपनी बातों को अपने सीनियर्स को समझा पाएंगे और वो उन बातों पर अमल भी करेंगे और उन बातों को सुनेंगे भी।
इस समय विद्यार्थियों की देखिए बात करें तो विद्यार्थी इस समय अपने जो साथी हैं उनसे कुछ नई चीज़ सीख सकते हैं। कोई ऐसी नई चीज़ सीखेंगे जिन्हें सीखकर उन्हें काफ़ी खुशी होगी। विद्यार्थियों के लिए ये दोनों ही दिन बहुत अच्छे हैं। आप अगर आपके एग्ज़ाम चल रहे हैं तो आप जो मेहनत करेंगे वो कामयाब होगी। उस मेहनत के बल पर आप अपना जो परीक्षा है वो अच्छे से दे पाएंगे। इसके अलावा सूर्य का भी प्रभाव आपके ऊपर रहेगा, क्योंकि सूर्य भी राशि परिवर्तित करके मीन राशि में जा चुके हैं, यानी आपके दूसरे धन भाव में जा चुके हैं। तो उसका बेनिफिट आपको काफ़ी अच्छा मिलना अभी शुरू होगा आपके हर काम में, और ये असर आपके शिक्षा पर भी पड़ेगा। आप अपनी शिक्षा में जो मेहनत कर रहे हैं उसका पूरा बेनिफिट वो आपको मिल सकता है। इस समय कोई पुराना दोस्त आपसे टकरा सकता है, और अगर उस दोस्त से किसी से अनबन हो रखी थी तो उस अनबन को दूर करने के लिए आपको पहला कदम बढ़ाना होगा और रूठे दोस्त को ज़रूर मनाएं। इससे आपको भी खुशी होगी और आपका प्रेम भी बढ़ेगा। अगर आपको अपने किसी काम को करने में परेशानी आ रही है तो डरे नहीं, आप बस उस परेशानी को दूर करने का प्रयास करें, क्योंकि ये परेशानी समय के साथ खुद ही ख़त्म भी हो जाएगी और प्रयास करेंगे तो निश्चित तौर से ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जल्दबाजी में कोई काम ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय भी ना लें, थोड़ा धीरज रखें, क्योंकि अगर कोई परेशानी चल रही है तो वो जल्दी ही आपको ठीक होती दिखाई देगी। ये दोनों दिन आपके लिए अच्छे से लाभ पहुंचाने वाले दिन हो सकते हैं, जिससे आपको बड़े संतोष की प्राप्ति होगी और आपकी जो स्थिति है वो सुदृढ़ हो जाएगी। इस समय देखिए आप अपने प्रतिद्वंदियों पर भी भारी रहेंगे, अपने प्रतिद्वंदियों को आ, आप पीछे छोड़ सकते हैं। और अगर आपकी परीक्षा का परिणाम मिलने वाला है तो अनुकूल परिणाम मिलेगा, चिंतित बिल्कुल ना हो। कुल मिलाकर जो स्थितियां हैं वो काफ़ी बेहतर बन रही हैं। और अगर हम व्यापारियों की बात करें, आपकी वित्तीय स्थिति की बात करें, तो जो जातक पैसे कमाने के लिए कुछ नए रास्ते तलाश रहे हैं, तो कोई बढ़िया नौकरी तलाश रहे हैं, तो उनको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है, क्योंकि आप काफ़ी एनर्जेटिक भी रहेंगे और अपने जज्बे को ऐसे ही बनाए रखेंगे। इसका फ़ायदा आपको अपने काम में भी दिखाई देगा और अपनी इच्छा पूरी करने का मौका आपको इन दो दिनों में मिलने वाला है। लेकिन ये जो भी कुछ मिलेगा वो कर्म के बल पर ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ ये दो दिन आपके लिए कर्म प्रधान होने चाहिए। भाग्य के भरोसे कुछ नहीं छोड़ना है। जितना आप काम करेंगे वो आपको प्रॉफिट दिलाएगा। और अगर आप अपने काम और रुचियों को एक साथ मिलाना चाहते हैं तो इससे संबंधित भी कोई काम आपको या कोई अवसर आपको मिल सकता है। यानी अगर आपकी किसी चीज़ में रुचि है और उसे आप अपने काम में इन्वॉल्व करना चाहते हैं तो ये भी हो सकता है, लेकिन आंखें खुली रखनी होंगी। ये अवसर आपको कहीं से भी आ सकता है। आप अपनी मेहनत और सोच समझकर बनाई गई योजनाओं के तहत अपने काम में कामयाब भी होंगे और अपने करियर को आगे लेकर भी जाएंगे। पारिवारिक जीवन और प्रेम संबंध की अगर बात करें तो देखिए, अगर आप अपने परिवार से दूर रह रहे थे तो परिवार के साथ अच्छा समय बिताने का मौका आपको मिलेगा।
कुछ पुरानी मीठी यादों को ताज़ा आप कर पाएँगे और अपने परिवार वालों से खुलकर आप कोई बात कहना चाहते थे तो वो भी आप कर पाएँगे। तो ये समय आपके परिवार वालों के साथ अच्छा समय बिताने का होगा। और देखिए, प्रेम संबंध की बात करें तो ये समय रिश्तों को आगे बढ़ाने का भी है। आपके रिश्ते इस समय आगे बढ़ सकते हैं। आपको, आपके लिए कोई डेटिंग का प्रस्ताव आ सकता है तो सोच समझकर आप उस प्रस्ताव को चूज़ करें। इस समय आप अपने अंदर की आवाज़ को समझें, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। माता के साथ संबंध आपके बहुत बेहतर होंगे, उनका साथ आपको मिलेगा और किसी काम के लिए उनका सपोर्ट भी आपको मिल सकता है। क्योंकि देखिए, दसवें भाव के चंद्रमा माता के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स लेकर आते हैं, क्योंकि ये शनि का भाव होता है। तो यहाँ माता का साथ आपको ज़रूर मिलेगा। अगर माता की सेहत कुछ परेशानी चल रही थी तो उस परेशानी में आपको देखेंगे कि वो सेहत अच्छी नज़र होती हुई आपको आएगी। छोटी मोटी यात्रा का मन भी बन सकता है और इससे नई ताजगी आपको मिलेगी। तो ये समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है प्रेम जीवन के लिए भी और दाम्पत्य जीवन के लिए भी, पारिवारिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा और इस समय आपको अपने काम के सिलसिले में जो नतीजे मिलेंगे वो काफ़ी बेहतर मिलेंगे। स्वास्थ्य की देखिए अगर बात करते हैं तो आप अपने व्यस्त जीवन में से स्वास्थ्य के लिए टाइम ज़रूर दें, व्यायाम ज़रूर समय पर आप करते रहें। अगर ज़्यादा ज़्यादा देर तक बैठने काम करते हैं तो निश्चित तौर से आलसी ना बने, घर में आप आलसी बन सकते हैं। तो एक नई जीवन शैली अपनाएं, अपने अंदर काम करने की क्षमता को आप बढ़ता हुआ देखेंगे अगर आप अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देते हैं। और इसका असर आपकी सेहत पर भी होगा, आपके मन पर भी होगा। शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से आप खुद को स्वस्थ पाएंगे। तो ऐसे काम आप ज़रूर करें अपने स्वास्थ्य को ठीक रखने के। अब हम जानते हैं देखिए मलमास के बारे में, जैसे कि 14 मार्च से 13 अप्रैल तक मलमास का महीना है और ये दिन इसी दिन से शुरू करके 14 मार्च से शुरू करके आप सूर्यदेव की आराधना करना चाहते हैं तो आप निश्चित तौर से करें, क्योंकि ये एक महीना आपकी उन इच्छाओं को पूरा कर सकता है, उन अवस्थाओं को ठीक कर सकता है जन्म कुंडली में जो आपकी खराब है, या सूर्य की महादशा अंतर्दशा चल रही है तो भी इस एक महीने में आप सूर्यदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। और जिन लोगों को नौकरी में परेशानी है, प्रमोशन नहीं मिल रहा है, बार बार रुक जाता है, या कोई विशेष उपलब्धि आप पाना चाहते हो, पद पाना चाहते हो, जीवन में सुख सम्मान प्रतिष्ठा पाना चाहते हो, तो ये एक महीना आपको ये सारी चीज़ें दिला सकता है। इसके लिए आप देखिए क्या करें, क्योंकि ये मलमास सूर्यदेव की आराधना के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो इस एक महीने के अंदर आप प्रतिदिन सूर्योदय के समय उठें और स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्यदेव को तांबे के कलश से जल का अर्घ ज़रूर दें। इससे सूर्य के जो जुड़े दोष हैं वो सभी समाप्त हो जाएँगे और आपके जीवन में सुख होगा, प्रतिष्ठा होगी, पद होगा। नौकरी में जिन लोगों को विशेष उपलब्धि या प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है, उन्हें इस माह में आदित्य हृदय स्रोत का पाठ ज़रूर करना चाहिए। उनकी ये सभी इच्छाएँ इस महीने में पूरी हो सकती हैं। इतना खास होता है ये मलमास का महीना। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।